Hello class third, welcome students. आज की वीडियो में हम आपका एट्थ चैप्टर इंग्लिश का स्टार्ट कर रहे हैं। That's name is master of all masters, ठीक है, यानी मालिकों का मालिक, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये किस तरीके से ये चैप्टर मालिकों के मालिक के बारे में, मास्टर ऑफ ऑल Masters के बारे में है। Let's see. We all have heard of funny nicknames, हमने बहुत सारे फनी निक नेम सुने हैं। Can you name a few of them, क्या आपको उनमें से कुछ नेम्स याद हैं? Now read this story about a man who has given strange names to the things in his house. ये जो स्टोरी है अब हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो एक ऐसे आदमी के बारे में है जो अपने घर की चीज़ों को अलग अजीब नाम दे रखे हैं, जिसने निक नेम्स अजीब तरीके के निक नेम्स दे रखे हैं। Let's see. A girl once went to a fair to place herself for the work of a servant. एक लड़की एक बार एक मेले में जाती है अपने आप को एक नौकर की जगह पे रखते हुए, यानी वो वहाँ पे काम की तलाश में जाती है कि एज ए सर्वेंट उसे कोई काम मिल जाए। At last a funny looking old gentleman engaged her and took her to his house. आखिरकार एक फनी दिखने वाला बूढ़ा सा जेंटलमैन उसे काम पर रख लेता है और अपने साथ अपने घर ले जाता है। When she got there, जब वो वहाँ पहुँचती है, he told her that he had something to teach her, तो वो उसे कहता है कि वो उसे कुछ सिखाएगा। In his house he had his own names for things, क्योंकि उसके घर में उसके चीज़ों के उसके खुद के नाम रखे हुए हैं। He said to her what will you call me, उसने उस लड़की से कहा कि तुम मुझे क्या कहकर पुकारोगी। जाहिर सी बात है उसको उसके नाम से पुकारेगी या क्या कहकर पुकारेगी, तो ये बात वो उससे कहता है। Then master और मिस्टर और whatever you please sir said she, उसने कहा कि या तो मैं आपको मास्टर कहूँगी या मिस्टर कहूँगी, और अगर कुछ और आपको पसंद है तो आप वो बता दो, मैं आपको उस नाम से पुकार दूंगी। He said, तो उस आदमी ने कहा, you must call me master of all masters, कि तुम मुझे क्या पुकारोगी, मास्टर ऑफ ऑल Masters पुकारोगी। And what would you call this, pointing to his bed, अपने बेड को पॉइंट करते हुए उस आदमी ने कहा कि तुम इसे क्या कहोगी, बेड और कॉच और whatever you please sir. तो उस लड़की ने फिर से जवाब दिया, कहा या तो इसे बेड बोलेंगे या कॉच बोलेंगे, कॉच भी एक बेड ही होता है, बेड को ही कहा जाता है, और बाकी अगर आपको कोई और नाम पसंद है तो आप वो बता दीजिए, हम इसे उस नाम से पुकार लेंगे, ठीक है। Then फिर क्या होता है बाद में, नो that's my barnacle, ठीक है, ये मेरा क्या है, बार्निकल है। And what do you call these, और अब तुम इन्हें क्या कहोगी, सैड ही, उसने कहा, पॉइंटिंग टू his पतलून्स, अपनी जो उसके पैंट पजामास जो थे पहनने वाले उनको इश, उनकी तरफ इशारा करते हुए उसने उस लड़के से कहा कि तुम इसे क्या कहोगी, ब्रिचेस और ट्राउजर्स और whatever you please sir. तो उस लड़की ने कहा कि या इसे ब्रिचेस यानी कि बर्जेस यानी कि छोटी पैंट बोला जा सकता है, या फिर पजामा या फिर पैंट ही कहेंगे, और बाकी आप बता दीजिए सर जो आपको अच्छा लगे हम वो कह देंगे। You must call them squibs and crackers, तुम इन्हें क्या कहोगी, स्किप्स और क्रैकर्स कहोगी। And what would you call her pointing to the cat, फिर उसने एक बिल्ली की तरफ इशारा करते हुए कहा कि तुम इसे क्या कहकर पुकारोगी। Then फिर वो लड़की कहती है कैट और किटी और whatever you please sir, या तो इसको कैट बोलेंगे या किटी बोलेंगे, और अगर कुछ और नाम आपको पसंद है तो आप वो बता दीजिए, हम इसे उस नाम से पुकार लेंगे। You must call her white faced Simini, तुम इसे क्या कहोगी, वाइट फेस्ड सिमिनी कहोगी। And this now showing the fire, what would you call this. और अब उसे आग दिखाते हुए उस लड़की को कहा कि तुम इसे क्या कहोगी, तो लड़की ने जवाब दिया फायर और फ्लेम और whatever you please sir. वही सेम जवाब दिया, या तो इसको आग कहेंगे या ज्वाला कहेंगे या जो आप कहें वो कहेंगे। You must call it hot cockalorum, cockalorum and what is this, यानी वो कहती है कि, आदमी कहता है उससे कि you must call it hot cockalorum, तुम्हें इसे क्या कहना होगा, हॉट कोकलूरम कहना होगा। ठीक है, फिर क्या होता है, then you must call it cockalorum and what is this, he went on pointing to the water. उसने पानी की ओर इशारा करते हुए वो उसे आगे ले गया और पानी की तरफ इशारा करते हुए कहा तुम इसे क्या कहोगी, तो लड़की ने कहा वाटर और वेट और whatever you please sir, या तो इसे पानी कहेंगे या इसे गीलापन कहेंगे, बाकी अगर आप कुछ और चाहते हैं कि इसे इस नाम से पुकारा जाए तो आप हमें वो बता दीजिए। ठीक है, तो no Pondalorum is its name, इसका नाम पोंडालोरम है ना कि वाटर। ठीक है, तुम इसे क्या कहकर पुकारोगी, तुम इसे पेंडुलोरम कहकर पुकारोगी। And what would you call all this asked he as he pointed to the house. और अपने पूरे घर की तरफ इशारा करते हुए उसने कहा कि तुम इस सबको क्या कहकर पुकारोगी, हाउस और कॉटेज और whatever you please sir, या तो घर कहेंगे या कॉटेज कुटिया कहेंगे, whatever you please sir, बाकी जो आपको अच्छा लगे आप वो बता दीजिए कि इसको क्या कहना है, जैसा आप कहेंगे वैसे ही पुकार लेंगे। Then you must call it high topper mountain, तुम्हें इसे हाई टॉपर माउंटेन बोलना है। That very night, उस दिन बहुत लेट रात को, the servant woke her master up in fright and said, डर की वजह से वो जो नौकर थी वो अपने मालिक को उठा रही थी और उसने कहा master all masters get out of your barnacle, barnacle and put on your squibs and crackers for shirt faced white faced Simini has got a spark of hot cockalorum on its tail and unless you get some Pondalorum high topper mountain will be all, all on hot cockalorum. इसका मतलब क्या हुआ कि उसने कहा कि मास्टर ऑफ ऑल मास्टर, सारे मालिकों के मालिक, आप क्या करिए, अपने बिस्तर से बाहर निकलिए और अपने कपड़े पहनिए, अपनी पैंट पजामा पतलून जो भी है आप उसे पहनिए, और जो वाइट फेस्ड सिमिनी है उसको क्या हो गया है, उसकी पूंछ में आग लग गई है और अब वो क्या करेगी, आपको जल्दी ही क्या लाना होगा, पानी लाना होगा, क्योंकि हाई टॉपर माउंटेन यानी आपके घर को क्या हो जाएगा, वरना वो आग में झुलस जाएगा, यानी सारे घर में आग ही आग फैला देगी वो, क्योंकि उस बिल्ली की पूंछ में आग लगी है। Okay, it's a chapter. Thanks and have a nice day student.